तो हे गाइस, कैसे हो आप सब? एंड फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले हैं Jonathan & Scout के बारे में। तो जस्ट लाइक गाइस 2019 एंड 2020 के टाइम पर हमको Scout एंड Jonathan एक साथ देखने को मिलते थे, तो क्या वो चीज अब हमको कभी नहीं देखने को मिलेगी? ये चीज के बारे में Scout बात की है। बेसिकली गाइस Scout की लाइव स्ट्रीम पर कोई एक जन उनसे ये पूछे कि हमको Jonathan प्लस Scout देखने को मिल सकता है, जिस पर रिप्लाई करते हुए Scout कुछ ये कहे कि लाइन इवेंट्स पर कुछ ऐसी चीजें हुई है जो कि कैमरा पर तो शो नहीं हुई है, बट मेरे को नहीं पसंद आई है, एंड वो सब की वजह से अब ये चीजें इम्पॉसिबल है। अब देखिए एग्जैक्टली वो क्या कहे।
Everyone question John plus Scout possible. देखो यार, बात बहुत सिंपल सी है, दिल से कुछ चीज़ें अंदर से किसके लिए ख़राब नहीं है, बट कैसा होता है ना, बहुत चीज़ें कैमरा पे नहीं दिखती है। लैंड पे भी बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें हुई है जो ऑब्वियसली कैमरा पे नहीं दिखेगी, बट अंदर अंदर बहुत सारी चीज़ें हुई है जो मुझे गलत लगा है, और वो सब चीज़ें ना, ये सब चीज़ें कभी होने देती नहीं। ये ग्लास टूट जाता है तो ग्लास टूट जाता है यार, क्रैक को ग्लू से चिपका तो नहीं चिपकती है, तो सही है। तो यही चीज़ है, तो इसका आंसर नो रहेगा। सॉरी फॉर you, but जो है वो है, it's a part of the life, let's move on. ये था 2020 की बात, हम 2024 में, let's move on.
And guys Scout बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं टीम एक्सपार्क Ninjajod के बारे में। तो क्या Ninjajod टीम एक्सपार्क को लीव कर सकते हैं? अगर तो गाइस आपको याद है काफी टाइम पहले BGIS के टाइम पर मैंने आपको बताया था जहां पर ये न्यूज निकल कर आई थी कि Ninjajod team soul को ज्वाइन कर सकते हैं। वेल वो टाइम पर तो गाइस वो चीज नहीं हो पाई थी, क्या अभी होने वाली है? वेल टीम एक्सपार्क गाइस BGIS के चैंपियंस बन गए थे, फिर इसके बारे में हमको कोई भी न्यूज सुनने को नहीं मिली थी अंटिल यस्टरडे। तो कल चल रहे थे गाइस bgmi के independence day special event and वहां पर नोवा किंग Ninjajod के रिलेटेड कुछ ये कहे थे।
बीएमपीएस में कुछ टीमों के यहाँ पे प्लेयर एक्सचेंजेस भी हमें देखने को मिले हैं जो कि काफी अनएक्सपेक्टेड थे टू बी ऑनेस्ट मेरे लिए, एंड हो सकता है कुछ और चेंजेस भी हमें देखने को मिले यहाँ पे। मैं निंजा को बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ। तो let's, let's go with our schedule. यहाँ पे पेलोड थोड़ी देर में अपने को देखने को मिलेगा एंड मेरे को लगता है यहाँ पे I will go with team mortal.
फिर इसके बाद गाइस ये न्यूज वापस उठने लगी क्या Ninjajod किसी और टीम में देखने को मिलेंगे। एंड फिर फाइनली गाइस ये चीज पर भी Scout reply किए। अब देखिए,
जो भी चीज़ रूमर्स है वो आप उस पर मत जाओ। ईएक्स में निंजा को कंटिन्यू करना नहीं करना, कहाँ जाना है वो आपको निंजा बताएगा, बट जो भी है अपडेट्स निंजा के रिगार्डिंग वो आपको कुछ दिन में मिल जाएगी। सिंपल यही चीज़ मैं बोलूँगा, हम जाने वाले को रोक नहीं सकते, बट हम आने वाले को देख सकते हैं। किसी को जबरदस्ती रख के खिलाना is what I feel is not right. बहुत सारे वानाबी, अ, ऑर्ग ओनर्स हैं जो प्लेयर्स का करियर खा जाते हैं, हम उनमें से नहीं है भाई प्लेयर को बिठा दे, ये कर दे, भाई मेरे को पैसा दो, ये सब हम करते हैं। मैं बिलीव करता हूँ ई स्पोर्ट्स इकोसिस्टम पे, बट, अ, वही चीज़ है जैसे मैंने डे वन पे बोला था, अपने लौंडे अपने रहेंगे, बट कहाँ जा रहा है, किधर जा रहा है वो आपको कुछ दिन में पता चल जाएगा, अ, बट आप टेंशन मत लो। और ये चीज़, अ, झटके में जो भी हुई है, आपको न्यूज़ मिली है, I think इस चीज़ का बिल्डअप बहुत पहले के टाइम से चल रहा था बिफोर BGIS, तो उसके भी रिगार्डिंग हम बता देंगे आप। अब, अ, कुछ पर्सनल किससे किसी को कोई दिक्कत है नहीं, और हमारे पास भी जो प्लेयर आएगा उसके बारे में हम आपको बता देंगे। तो फिलहाल तो ये अपडेट है आपको जितना मैं बता रहा हूँ। आप एक टीम के अंदर हो, आपका मन है किसी और टीम में ट्राई करना है, तो ऑब्वियस सी बात है ना, मैं आपको जबरदस्ती रखूंगा तो आप हंड्रेड परसेंट नहीं दे सकते हो। बट I think ये चीज़ हम लोग का बीजा से पहले भी हुआ था, निंजा को किसी और टीम में ट्राई करना था, बट अनफॉर्चुनेटली उस टाइम पे टीम में वैकेंसीज नहीं थी जिन टीम, टीम्स में निंजा को, अ, ट्राई करना था, दो तीन लाइनअप्स थी, तो निंजा ने हमारे साथ कंटिन्यू किया और हम जीते, वो बहुत बड़ी चीज़ है। विथ ऑल दो, आप लोगों को मैंने बताया नहीं कभी वो चीज़, मुझे बताने वाली बात नहीं है, बट आज मैं बता रहा हूँ कि हाँ यार, हम ऑफिशियल जीतने से पहले टीम का हालत बहुत खराब था, अंदर ही अंदर बहुत चीज़ें खराब चल रही थी टीम्स के अंदर, बट आप लोग टेंशन मत लो क्योंकि हमारे पास लौंडे है भाई।
एंड ये सब के अराउंड गाइस कुछ लोग ट्विटर पर ये बात कर रहे थे कि निंजा जोड़ अब हमको टीम एक्सपार्क से team soul में देखने को मिलेंगे, तो थग भाई ने Scout के ट्रस्ट को क्या ब्रेक कर दिया? तो वो सेम लाइव स्ट्रीम पर गाइस Scout ये चीज को पूरा एक्सप्लेन किए कि what exactly happened. आप देखिए।
People on X are blaming Thug for breaking your trust and भाई सबसे पहला बंदा जिसे मैंने शेयर किया ना वो थग ही था। उसने मेरे को पता क्या बोला, टेंशन बिल्कुल मत ले, तेरे दिल में क्या है, मतलब भाई देख, दो बंदे को जाना है उसको मैं रोक नहीं सकता, और मुझे ऐसा लगता है कि किसी बंदे को अगर नहीं खेलना उसको जबरदस्ती रख के लॉजिक नहीं है। तो अगर, अगर निंजा इधर है नहीं उसके लिए मैं भाई हूँ, नो मैटर what. But आज मेरे को था कि सारी चीज़ें मैं एड्रेस कर दूँ। सबके दिमाग में डाउट्स था, मैं देखा था कि ट्विटर पे लोग गाली दे रहे हैं थग को कि थग तूने Scout का हेल्प नहीं किया, निंजा छोड़ गया, ऐसा कुछ नहीं। वो पहला बंदा मेरे साथ खड़ा है, वो आखिरी बंदा रहेगा जो मेरे साथ खड़ा है। निंजा, निंजा मेरा भाई लाइफ टाइम रहने वाला है। बट अगर किसी को नहीं पसंद है या फिर किसी का कोई डिसीजन है, मैं उसको अपोज नहीं करता हूँ। मेरे को किसी को ज़बरदस्ती रखना is not something which I would like और लव टू do.
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट है टीम godlike के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है पंक की तरफ से। तो ऑलरेडी गाइस प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि बीएमपीएस के लिए हमको godlike में सिम भी देखने को मिलेंगे। तो उसके बाद आज जब पंक लाइव आए काफी लोग उनसे ये पूछ रहे थे क्या प्लेइंग फोर में हमको जी गॉड या फिर सिम देखने को मिलेंगे। तो ये चीज पर रिप्लाई करते हुए फिर पंक ये कहे,
सिम्प और जीगोड कौन खेलेगा बीएमपीएस, टीम मीटिंग वगैरह करके आराम से डिसाइड करेंगे। देखो क्योंकि जरूरी नहीं है कि गन पावर हिसाब से, देखो ऐसा भी होना चाहिए, ओवरऑल सबका डिसीजन होना चाहिए म्यूचुअली जो होता है कि कंफर्टेबल है कि नहीं वगैरह वगैरह, क्योंकि तुम्हें भी पता है गेम के बाहर का ज़्यादा मैटर करता है अंदर से। मैं जाऊँगा ना बूट कैंप तब डिसाइड करेंगे, बाकी मैंने माइंड में डिसाइड कर रखा है लेकिन अभी ये बता नहीं सकता चीज़ें, उधर जाके टीम के साथ डिस्कस करके ज़्यादा बेटर रहेगा। आप लोगों को क्या बताऊँ।
एंड गाइस पंक बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं टीम godlike के bgmi मैचेस के लिए ड्रॉप्स के बारे में। तो गाइस रिसेंटली में हुए बीजीएमएस में हमको इरेंगल के मैप पर टीम godlike का कोई फिक्स ड्रॉप देखने को नहीं मिला था। बेसिकली जहां पर वो अपने ड्रॉप्स को चेंज कर रहे थे, कुछ टाइम तो हमको उनकी दूसरी टीम के साथ में फाइट भी देखने को मिल रही थी। तो यही चीज के बारे में कोई एक जन आज पंक से पूछे क्या बीएमपीएस के लिए हमको godlike के फिक्स ड्रॉप देखने को मिलेंगे, ये चीज पर रिप्लाई करते हुए पंक ये कहे,
भाई बीएमपीएस में ड्रॉप लोकेशन फिक्स है या मल्टीपल ड्रॉप्स? अब मेरे को यार देखो पर्सनली तो मेरे को मल्टीपल ड्रॉप से खेलना पसंद है, बट अभी क्या बंदे फटफट वो रीड होना चाहिए कि ये ड्रॉप पे कब लूटना है, कब टाइमिंग है ये वगैरह, ये बहुत मैटर करता है। अभी जो अभी अपनी करंट सिचुएशन है तो अभी क्या टीम नई नहीं बनी है ना, तो ये चीज़ें वर्क नहीं करेगी टीम के साथ में कि ड्रॉप चेंज फटफट लूट करो, ये टाइमिंग पे निकलो, इस टीम को मारो वगैरह वगैरह। समझ रहे हो क्या बोलना चाह रहा हूँ? एक बंदा को मतलब प्रोसेस होता रहता है कि चल क्या रहा है, जब सब मर जाते हैं तो उसका दिमाग चलता है, ऐसा ऊपर नीचे हो रहा है। मैं बोल रहा हूँ छोटी छोटी चीज़ें है, बट साथ में करेंगे ना, एक दूसरे को रिप्लाई करेंगे। मैंने तुमने बी एम पी एस के, बी एम पी एस बोला, बी जी एम एस के भी ब्लॉग देखे होंगे, उसमें क्या बोलता कि एक दूसरे का कॉल का रिप्लाई करो, वो रिप्लाई वाला भी भूल रहे बंदे।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं गोल्डी भाई के बारे में। तो वो आज अपने मैसेज से ये लिखे, सोच रहा हूँ यूट्यूब पर एक्टिव होने का, आज लाइव आ सकता हूँ। थोड़ा क्या है ना कि हम शांत हो गए एंड गुंडों की तादाद थोड़ी बढ़ गई है। बस तीन ही महीने हुए मैं मेन स्ट्रीम से दूर हूँ, तो कोई कुछ भी बोल रहा है, पहले एक स्ट्रीम के बाद अंडरग्राउंड हो जाते थे लोग। अब एग्जैक्टली तो गाइस गोल्डी भाई यहाँ पर कुछ भी मेंशन नहीं किए वो किसके बारे में बात कर रहे हैं, बट अगर तो उनकी लाइव स्ट्रीम से हमको कुछ भी सुनने को मिला मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में बता दूंगा। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं टीम एनटीटी के बारे में। तो just like I told you team entity की तरफ से गाइस आज हमको एक पोस्ट देखने को मिला। Basically it is a farewell post, basically जहां पर वो अपने करंट bgmi लाइनअप को thank you कर दिए। पहले इसके बाद गाइस हमको सोमराज की तरफ से एक story देखने को मिली, वो ये लिखे हमारी काफी बढ़िया जर्नी रही है, one of the finest work that know how to run the business. And इसी के साथ साथ गाइस सोमराज अपनी नेक्स्ट टीम को भी रिवील कर दिए जो कि होने वाली है वीएक्सटी, जिस पर वो ये लिखे we are playing from team versatile. And guys new announcement के बारे में बात कर रहे हैं तो मेडल ई स्पोर्ट्स की तरफ से भी हमको एक अनाउंसमेंट देखने को मिली जहां पर उनकी और को अमित ज्वाइन कर लिए हैं एज अ कोच। एंड इसी के साथ गाइस कार्निवल गेमिंग को ज्वाइन कर लिए हैं शोगन। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं निंजा जोड़ के बारे में। तो गाइस कल हमको bgmi के इंडिपेंडेंस डे इवेंट पर ninjajod as a caster देखने को मिले थे। एंड वहां पर बेसिकली उनसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि वो कौन दो प्लेयर है जिनको वन we one में आप एक को मार दोगे एंड एक से मर जाओगे।
डेस्ट्रो मेरे को हरा सकता है, हाँ भी पड़ सकता है।
ओके। <laughs>
और लाइक JONATHAN का मैं करना चाहूँगा वन वन कि मैं हरा सकता हूँ।
क्या बात है। <laughs>
एंड गाइस नेक्स्ट एक और अपडेट निकल कर आती है Scout की तरफ से, तो वो गाइस ये लिखे थे नथिंग is permanent. तो काफी लोग गाइस इसके बाद कंफ्यूज हो गए कि एग्जैक्टली वो ये क्यों लिखे हैं। फिर ये चीज को गाइस वो अपनी लाइव स्ट्रीम पर पूरा एक्सप्लेन किए कि ये वो एक जन के लिए लिखे जो कि समझ गए होंगे। अब देखिए
ब्रॉडकास्ट का जो कॉन्टेक्स्ट है उसके बारे में बात करेंगे, वो जिसके लिए है वो समझ गया होगा, किसी टीएक्स मेंबर के लिए नहीं है, बट हाँ गेमिंग कम्युनिटी के किसी बंदे के लिए। मेंशन और जो मैंने डाला था नथिंग is permanent, वो एक इंडिविजुअल के लिए इतना मैं बोलूंगा, मुझे उसके बारे में बहुत सी पता चली जो मुझे बहुत खराब लगा ऑनेस्टली। ये उस चीज़ का था कि नथिंग is permanent, बस वही चीज़ था एक इंडिविजुअल के लिए फ्रॉम the IGC. और ये जिस इंसान तक पहुंचना था, I hope ये मैसेज उस इंसान तक पहुंच गया हो, अगर नहीं पहुंचना तो
एंड गाइस Scout बात कर रहे हैं तो काफी टाइम पहले मैंने आपको बताया था जहां पर आरजी के ऑनर की तरफ से हमको एक वॉइस नोट देखने को मिला था। बेसिकली जहां पर वो बात कर रहे थे उनकी टीम के प्लेयर हंटर्स के बारे में, जिनके बारे में ये न्यूज थी कि एक टाइम पर वो team soul में ज्वाइन हो सकते थे। तो बेसिकली गाइस वहां पर वो ये कहे थे कि अगर तो team soul को हंटर्स को लेना है तो उनको बाय आउट पे करना पड़ेगा। तो वो बाय आउट प्राइस के बारे में गाइस आज Scout बात की है जो कि ट्वेंटी टू लैक्स है। आप देखिए।
I would love, I would love कि हंटर्स भी आए, क्यों ना, बट आरजी का ओनर कुछ बोल रहा था बाईस लाख, भाई आप धंधा मतलब प्लेयर बेचा आपको, या तो आप झगड़ लो कि मेरा प्लेयर मत दो, मत लो, आप बोल रहे हो मेरा प्लेयर ले लो, पर बाईस लाख रुपए तो भाई पैसा कमाना है या बिजनेस कर लो भाई, इसको तुम एक प्लेयर्स के इकोसिस्टम का आप मत बिगाड़ो ये चीज़ करके। बट ठीक है, अगर आपको ऐसा है कि आपके टीम में प्लेयर होने चाहिए तो उसके लिए आप फाइट लो यार कि मेरा टीम को मत तोड़ो, मेरा प्लेयर इधर रहेगा। बट आप ऑन the other hand यही बोलते हो कि नहीं लेके जाना तो लेके जाओ, बट बाईस लाख देके जाओ, कोई भी ये बाईस तीस लाख आपको नहीं देने वाला है।
पहले इसके बाद गाइस ये सेम प्लेयर हंटर्स की तरफ से हमको एक story देखने को मिली। बेसिकली वो अपनी लाइव स्ट्रीम को ऐसे अनाउंस किए 22 लाख का player will be live on YouTube. और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं JONATHAN के बारे में। तो गाइस पास में हमको कुछ टाइम ऐसा देखने को मिला था जहां पर JONATHAN bgmi स्क्रीम्स के मैचेस टीम godlike के साथ में नहीं खेल रहे थे। तो वो चीज के बारे में punkk बात की क्या JONATHAN अब रेगुलर खेलेंगे।
अब देखिए।
प्लीज़ जोनी को रेगुलर करवाओ यार, रेगुलर आ तो रहा है। देखो मैंने जोनी को भी पर्सनली बोला है, मुझे पता है तुम में से कई जनों रेगुलर नहीं आता खेलने, मैंने उसको बोला है, उसने समझा भी, एग्री भी किया और वो आ भी रहा है। आज के दिन तो नहीं, पर बाकी के दो दिन तो वो रेगुलर आ ही रहा था। हम डेली बात भी करते हैं कि भाई देखो ऐसे ऐसे टाइम शेड्यूल करना पड़ेगा अपन को, काफ़ी ख़राब जा रहा है परफॉर्मेंस, मेरा भी सबका जा रहा है चारों का, तो हमको साथ में ही करना पड़ेगा ना जब भी टूर्नामेंट करेंगे, बारह बजे एक बजे जो भी है।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है टीम एक्सपार्क स्प्रे कोड की तरफ से। वेल ये वीडियो की शुरुआत में गाइस हमने बात करी कि निंजा जोड हमको team soul में देखने को मिल सकते हैं, तो फिर टीम एक्सपार्क में कौन देखने को मिल सकता है ये चीज के बारे में स्प्रे कोड बात किए।
उसका
पहले भी तूने बोला था ना कॉमेडी थोड़ा वो है उसके रिलेटेड रहेगा, ऐसा कुछ तूने बोला था ना LAST Time भी।
हाँ उसका वो रियल नेम ही कॉमेडी है। बीएमपीएस की तैयारी अच्छी जाएगी और बीएमपीएस भी हमारा अच्छा जाएगा क्योंकि हमें भरोसा है प्लेयर पे भी और हम सब पे भी। मतलब ऐसा नहीं है कि भाई कोई प्लेयर वो प्लेयर अच्छा नहीं है, वो अच्छा बहुत अच्छा प्लेयर है, बहुत अच्छा प्लेयर है और हमको कॉन्फिडेंस है इस चीज़ पे कि हम उसके साथ बीएमपीएस में अच्छा कर सकते हैं, है ना?
उसके साथ
उसके साथ, उसके साथ, पिलो दे देना मेरा एक बार।
उसके साथ। उसके साथ।
ये लेना।
एंड जिस तरीके से गाइस वो बात कर रहे थे, कुछ लोग अभी ये अजम्पशन बना रहे हैं कि हमको सोल जोकर टीम एक्सपार्क में देखने को मिल सकते हैं। अभी तो गाइस ये कंफर्म नहीं है, कुछ भी न्यूज आते हैं मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में बता दूंगा। तो गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है डेस्ट्रो की तरफ से, वो बात की है bgmi इकोसिस्टम के बारे में। अब ऑलरेडी गाइस आपको पता ही है हमारी bgmi टीम्स को इंटरनेशनल टीम्स के साथ में खेलने का मौका नहीं मिलता है, तो क्या ये चीज से हमारा इकोसिस्टम अपग्रेड नहीं कर रहा है? अब देखिए।
अपार्ट फ्रॉम दैट जो मिसिंग चीज़ है वो यही है, इंटरनेशनल सीन अभी है ही नहीं, मतलब जीरो ही है। लास्ट ईयर इंडिया के यार हुआ था, इस साल भी कुछ है उनका प्लान, अच्छा प्लान है इस बार भी, तो वो सब चीज़ें हैं। बट एक वो होता है ना इंडिया से बाहर जाके खेलना, रिप्रेजेंट करना, वो मिसिंग है। होपफुली आई थिंक इस साल जीसी में डाले तो हैं चार, चार स्पेशल इनवाइट है, तो चांस हो सकता है इस बार, फिंगर्स क्रॉस्ड। बट होपफुली अगर वो रहा तो फिर तो बेस्ट है, बिकॉज एक वही चीज़ मिसिंग है एंड वही है, हमने उन प्लेयर्स के अगेंस्ट बाहर जाके उनके अगेंस्ट खेला ही नहीं है, तो हम कैसे सीखेंगे।
तो बस गाइस फिलहाल के वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आई तो गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।